विख्यात कहानीकार प्रेमचंद ने केवल मनोरंजन के लिए अपनी कहानियाँ नहीं लिखी, बल्कि अपनी हर कहानी के माध्यम से कुछ न कुछ संदेश देना चाहा है। रियासत देवगढ़ की कहानी है। देवगढ़ के सरदार सुजान सिंह वृद्ध होते हैं और महाराजा से निवेदन करते हैं कि मैं अब इस जिम्मेदारी से मुक्त होना चाहता हूँ। महाराज कहते हैं कि नया दीवान चुनने की जिम्मेदारी अब आपकी है। अखबार में विज्ञापन दिया जाता है कि देवगढ़ रियासत के लिए नया दीवान चुनना है। अनेक जगह से, अनेक राज्यों से सैकड़ों उम्मीदवार आ जाते हैं। अब देखेंगे कि इनमें से किस उम्मीदवार का चुनाव रियासत देवगढ़ के दीवान पद के लिए होता है और कैसे। तो आइए देखते हैं प्रेमचंद की विख्यात कहानी परीक्षा का सारांश। परीक्षा मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखित एक छोटी परंतु मजबूत नैतिक संदेश देने वाली कहानी है। कहानी देवगढ़ राज्य के दीवान के पद के लिए एक ईमानदार और समर्पित उम्मीदवार का चयन करने के बारे में है। रियासत देवगढ़ के दीवान सरदार सुजान सिंह, जो 40 साल सेवा कर चुके हैं, बूढ़े हो चुके थे। वे राजकाज संभालने की जिम्मेदारी से मुक्त होना चाहते थे। महाराज से निवेदन किया, दीनबंधु, दास ने श्रीमान की सेवा चालीस साल तक की। अब मेरी अवस्था भी ढल गई, राजकाज संभालने की शक्ति नहीं रही। कहीं भूल चूक हो जाए तो बुढ़ापे में दाग लगे। महाराज ने बहुत समझाया, लेकिन जब दीवान न माने तो महाराज ने नया दीवान चुनने की जिम्मेदारी उन्हीं को दे दी। अगले दिन देश के प्रसिद्ध समाचार पत्रों में यह विज्ञापन निकला कि देवगढ़ के लिए एक सुयोग्य दीवान की ज़रूरत है। दीवान पद के उम्मीदवार का ग्रेजुएट होना ज़रूरी नहीं, पर शक्तिशाली होना आवश्यक है। उम्मीदवार की विद्या को कम परंतु कर्तव्य को अधिक महत्व दिया जाने वाला था। जो सरदार सुजान सिंह की परीक्षा में खरा उतरेगा, वही दीवान का पद पाएगा। इस विज्ञापन ने पूरे देश में हलचल मचा दी। देवगढ़ में नए नए और रंग बिरंगे मनुष्य दिखाई देने लगे। देश के हर भाग से उम्मीदवार अपनी किस्मत आजमाने आए हुए थे। प्रत्येक रेलगाड़ी से उम्मीदवारों का एक मेला सा उतरता। कोई पंजाब से चला आता था, कोई मद्रास से, कोई नए फैशन का प्रेमी तो कोई पुरानी सादगी पर मिटा हुआ। सबसे ज़्यादा संख्या ग्रेजुएटों की थी।
दीवान के पद के लिए उम्मीदवार का चयन उसकी कर्तव्यपरायणता के आधार पर होने वाला था। एक महीना रियासत देवगढ़ में उनका रहन सहन देखकर दीवान का चुनाव होना था। इसलिए हर व्यक्ति स्वयं की बुरी आदतों को छिपा रहा था, वह सद्गुणों का दिखावा कर रहा था। अपनी अपनी बुद्धि के अनुसार स्वयं को अच्छा दिखाने की कोशिश कर रहा था। सरदार सुजान सिंह स्वयं एक नीति कुशल व्यक्ति थे। वे एक ऐसे व्यक्ति को रियासत का दीवान बनाना चाहते थे जिसके हृदय में दया हो, उदारता हो, उसमें ऐसा आत्मबल हो कि वो मुसीबत का बहादुरी से सामना कर सके, जो गरीबों को कभी न सताए। एक दिन दीवान पद के लिए आए उम्मीदवारों में से नए फैशन वालों ने हॉकी के खेल का सुझाव दिया। उन्होंने सोचा, हो सकता है कि ये उनको दीवान पद के लिए चुने जाने में कुछ सहायता कर जाए। हॉकी का खेल बड़े उत्साह से चला। शाम तक यही धूमधाम रही। लोग पसीने से तर हो गए, हाफते हाफते बेदम हो गए, लेकिन हार जीत का निर्णय न हो सका। हॉकी के खेल वाला दिन ही महत्वपूर्ण साबित हुआ। उम्मीदवारों की परीक्षा सुजान सिंह ने एक ऐसा गरीब किसान बनकर ली जो मुसीबत में था। अनाज की बोरियों में भरी उसकी बैलगाड़ी दलदल में फंसी थी। दीवान पद के कई उम्मीदवारों ने उस किसान को देखा, पर किसी ने उसकी सहायता नहीं की। केवल पंडित जानकीनाथ ही ऐसा था जिसने स्वयं कष्ट उठाकर भी उस किसान की सहायता करने का निश्चय किया। पंडित जानकीनाथ दीवान पद के उम्मीदवार के तौर पर देवगढ़ आया था। हॉकी खेलते वक्त उसके पैरों में चोट लगी थी, इसलिए वह लंगड़ा रहा था। स्वभाव से वह परोपकारी व साहसी था। उसके हृदय में आत्मबल व उदारता थी। स्वयं को चोट लगने के बावजूद भी कष्ट उठाकर उसने गरीब किसान की दलदल में फंसी गाड़ी को बाहर निकाला। वह खुद घुटनों तक कीचड़ में गड़ गया, किंतु गाड़ी को धक्का देकर नाले से बाहर निकाला। पंडित जानकीनाथ को पता भी न था कि उसने जिस किसान की सहायता की है वह वास्तव में सरदार सुजान सिंह ही है, जो किसान के वेश में आए हैं। गाड़ी निकल जाने पर गाड़ी वाले ने धन्यवाद देते हुए कहा कि महाराज, आपने आज मुझे उबार लिया, नहीं तो सारी रात यहाँ बैठना पड़ता। इस पर जानकीनाथ ने हंसकर कुछ इनाम मांगा तो किसान ने उन्हें दीवान पद मिलने का आशीर्वाद दिया। जब महीना पूरा हो गया तो उम्मीदवार इकट्ठे हो गए और उत्साह से परिणाम की प्रतीक्षा करने लगे। तब सुजान सिंह ने जानकीनाथ के नाम की घोषणा की और कहा, मैं रियासत को पंडित जानकीनाथ सा दीवान पाने पर बधाई देता हूँ।
जानकीनाथ दीवानी की असली परीक्षा उत्तीर्ण कर चुका था। उसका संकल्प मजबूत था, गरीबों के प्रति दया, मुसीबत से लड़ने का आत्मबल था। इन सब गुणों के कारण वह सरदार सुजान सिंह की परीक्षा में सफल होकर रियासत देवगढ़ का दीवान बना। कहानी की विशेषता। इस कहानी से हमें ये संदेश मिलता है कि मनुष्य के सद्गुणों का महत्व बाहरी प्रमाण पत्रों से ज़्यादा होता है। मनुष्य के हृदय में दया तथा उदारता होनी चाहिए, जिससे वह समाज की सेवा कर सके। उसमें ऐसा आत्मबल होना चाहिए कि वह विपत्ति का सामना वीरता से कर सके। तभी वह समाज में ऊंचा स्थान पाने के योग्य बनेगा। संदर्भ सही स्पष्टीकरण। वाक्य इस प्रकार से है। मैं रियासत को पंडित जानकीनाथ सा दीवान पाने पर बधाई देता हूँ। संदर्भ। प्रस्तुत वाक्य, कहानी कुंज, इस कहानी संग्रह की प्रेमचंद द्वारा रचित परीक्षा इस कहानी से लिया गया है। उक्त कथन के वक्ता रियासत देवगढ़ के दीवान सरदार सुजान सिंह हैं। दीवान पद के उम्मीदवारों के सामने जानकीनाथ के नाम की घोषणा करते हुए सुजान सिंह ने यह वाक्य कहा है। स्पष्टीकरण। सुजान सिंह नीति कुशल और कर्तव्यपरायण व्यक्ति हैं। उन्होंने 40 साल तक देवगढ़ की सेवा की। वे एक कुशल प्रशासक थे। सुजान सिंह विद्या को कम, किंतु कर्तव्य को अधिक महत्व देने वाले व्यक्ति थे। गरीबों के प्रति दया, मुसीबत से लड़ने का आत्मबल, इन गुणों को वे आवश्यक समझते थे। एक ऐसे व्यक्ति को दीवान बनाना चाहते थे जिसके हृदय में दया हो, उदारता हो। उसमें ऐसा आत्मबल हो कि मुसीबत का बहादुरी से सामना कर सके। इसलिए सरदार सुजान सिंह ने दीवान पद के सभी उम्मीदवारों को एक महीने तक रियासत देवगढ़ में रहने के लिए आमंत्रित किया ताकि वह उनकी परीक्षा ले सके। परीक्षा में जानकीनाथ सफल हुआ। हॉकी खेलते समय उसके पैर में चोट लगने के बावजूद उसने मुसीबत में फंसे किसान की गाड़ी नाले से बाहर निकालने में सहायता की। इस तरह वह दीवान पद की परीक्षा में सफल हुआ। विशेषता। सुजान सिंह के वक्तव्य में जानकीनाथ के प्रति अभिमान तथा गौरव की भावना दिखाई देती है।